विदेख सिंग प्लिक्स जैसे कि आपने पहले वीडियो में देखा होगा कि हम पंजाब से निकल गए थे रेस्ट्राइट में खाना खाने के बाद सीधे फिर सोचा कि लाओ जितना आगे हो सकता और ना आगे बाइक खीशने की कोशिश करेंगे बस बाइक का पैट्रोल भरा यह दो कुछ आपाने के बाद फिर प्लान बडाली है कि आप गाड़ी नहीं रोकि और मेरा की से ज़ूट बोलता चंदिगर रोकेंगे लेकिन मैं चंदीगर से कहीं जाधा अमबाला तक बाइक को खीश के ले गया मेरा प्लान ता डेली जाने का एक दिन में नहीं पहुंचने का लेकिन जस्ट बिकज़ आफ आखी क्योंकि थक गई थी तो वो हो नहीं पाया पॉसिबिल और इन दा एंड फिर हमें अम्बाला में ही रुपना पड़ा तो आज हम आईपे प्रणी हैं और हम ठाहर हा रहे हैं कुछ लजीज नहीं प्रणी प्रणी एस है नहीं प्रणी के लार में हुशचा भाल BIड़ खाना कासा है active मुझ देसले पेशाद नीबू के खुश्बू से थाज गए पाल भी मार के बैठे है वास आज हम पुरा फ्रॉपर खाएंगे सो लेट्स टेस्ट फूट ओके बाबाई हेलो अबरीबन बालो की रेड़ मर्च चुके तो प्लीज बालो को इगनूर का ना हाला बहुत जादा खराब है अभी हम हैं ले बस अभी हम हैं अम्बाला सिटी रात को करीब नौ बज गए थो सम्तिंग सम्तिंग यहां से पीस पच्छिस क्लो मिंटर दूर एक और जगह है मुझे एक्जेक्ट्ली इसका नाम याद नहीं हो अभर में होटल सगर कापी तरह से लिए डमका खीक सा होटल देखा नहीं हो और दो ही होटल थे वहां पर बड़ बेकार थे फिर हम लोग तीस क्लो मिंटर आगे और अम्बाला सिटी आगे साड़े नौ बजे करी रात को साड़े नौ सम्तिंग हो गए थे अच्छा एक होटल देखा लेट मीशो यू अभी बैंड बजी होई है बैटगी तो ज्यादा मस्सोच ना ठीक है बट हाँ होटल अच्छा था वहलन गुड प्लेस यह रूम था हमारा अच्छा था वह बड़ा एक्स्पिरेंस अभी हम निकलेंगे यहां से सीधे गाजियाबाद रीना के घर पर रीना जी के यहाँ पर क्योंकि उनका कुछ सामान है हमारे पास जो हमें उनका रेटन करना है जैसे कि हमने जैकेट बढ़ो करे थी उनकी जैकेट है और हमने अपना हेलमेट वहां छोड़ दिया था क्योंकि हमा रहा हेलमेट थोड़ा सा राखी के टाइट आ रहा था थो हम ने उनका हेलमेट ले लिया हमारा मीडियम था उनका स्मॉल था तो वो एकदम fit था, कानों में हवाना लगे, इसलिए हमने helmet भी borrow कर दिया था, for some kind, for some personal reasons, we can say that, अभी वो सारी चीज़े हम return करेंगे, और अमबाला सिटी से निकलते हैं, चीक है, time something क्या हो रहा है, time is 10 o'clock, 9.47, निकलते निकलते, तस हरा हालत में हो जाएगे, चीक है, तो चल अभी डिलाना है हमें सिद्धे petrol, और petrol के बाद, पर निकलेंगे, यह सारी गाड़ी का number नहीं देखवा, यहाँ पे शाइद अम्माला airbase है, army का, air force का, और, seriously, सुबह से ना, स्राइड ब्रिल चल रही है, उनकी में बी, सुबह से इतने F-14, F-16, F-20, इतने सारे planes देखे है सुबह से और वो साउंड से भी जाधा तीज रफतार से चल रहा है, तो उनकी जो साउंड है, भाई, सुबह सुबह जब चार पास प्रेन एक साथ निकले ना, तो ऐसा लगा, कि साला जैसे साइद, वल्ड वर्च छड़ गई किया, जो कि इतने सारे जहाज एक बार में अगर मैं चाहरा हूं कि निकलने से पहले एक शौट मिल जाना, तो मज़ा आ जाए, अमबाला से निकलने के बाद सीरिसली जो बंजर देखने को मिलाना, मुलाब क्या ही कहूं मैं, अपने आप में शॉकिंग था ये मनजर, उसकी वज़ा ये थी कि ये सभी लोग किसान हैं, और ये शायद जहाँ तक मैं अज्यूम कर पा रहा हूं, I am not sure about that, बट जहाँ तक इनके जो हावाओ थे और जहाँ तक जिस तरह के जंडे और बैनर्स मैंने लगे हुए देखे, इन सभी के कार्स पे, ट्रक्स पे, मॉटर साइकल्स पे और टैक्टर्स पे अल्ड़ी, तो वो सारा मुझे ये लगा कि ये लोग शायद अपना जो प्रदर्शन करने जा रहे थे, डेहली में, दिल्ली में, और सीरिशली यार भीड मतलब मैं वीडियो तो शायद ठीक से बना भी नही थी, और इतने लोग थे, इतने लोग कम से कम, कम से कम, मैं बता रहा हूँ, आठ से दस किलो मिटर ये लोग फैले हुए थे, कम से कम दस किलो मिटर लंबे, मुलब, एरिया में ये लोग फैले हुए थे, कि 10-20 गाड़ी अदर चल रही है, फिर सौ-200 मिटर आगे 10-20-50 या गलत जा रहा है क्योंकि वो है ना कि जब तक आप किसी के जूते में खुद अपना पै डालके ना देखो, तो आपको कैसे पता पड़ेगा कि उसकी कंडिशन कैसी है, बस दूर से खड़े होके किसी के बारे में राय बना लेना कि वो इस वज़े से ऐसा कर रहा है, या वो क्या पता वो किस परेशानी में फसा हुआ है और किस वज़े से वो ऐसे डिसीजन ले रहा है फॉर एक्जामपल हमें चोर लगता है लेकिन जरूरी नहीं है कि शोर नशा करके ही चोरी कर रहा हो शौक के लिए कर रहा हो हो सकता है वो बच्चा कही दिन से बेचारा भूका हो मजबूरन चोरी कर रहा है क्या पता उसके हालाद बहुत ज़्यादा खराम हो तो मेरा अपना मानना ये है कि जब तक आप किसी भी चीज़ को ठीक से लेक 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 परक लेक और दोनों पक्षों की बाप सुन और समझना दे अब तक किसी के बारे में कोई राय नहीं बनाने चाहिए फाइनली वहां से निकलके हम मुरान नगर से निकलके डैली की तरफ आ गए तो ये बीच रास्ते में हमें ये शाइज से नेचर ब्रेज है और इतना प्यारा लगा मुझे लगा कि लाओ इसकी वीडियो एक शॉट में अलब रेकॉर्ड करते हैं थोड़ा सा स्लोव मोशन करके फिर मुरान नगर पहुंचे मुरान नगर में जो इरीना का जो भी हमने सामान ले रखा था basically helmet था और शायद jacket थी तो दोनों चीज़े हमने return करी है helmet exchange करना था जो हमारा helmet था वो हमें लेना था और वहां से थोड़ा सा नाश्ता किया थोड़ी दियर रुके क्योंकि हमारा प्लान ये था कि कैसी भी करके आज रात को घर पहुंचना है तो इस वज़े से उन सारी बातो को ध्यान रखे रीना के घर हमने बहुत साथा time नहीं लगाया जितना हो सकता था best possible कम से कम time मलब वहां पर हमने spend किया हाला कि मन बहुत था क्योंकि एक लंबे वक्त बात रीना से दुबारा मलाकात होई मेरी और unfortunately जो उनके husband है अंको जी वह वहां नहीं थे लेकिन उनसे मिल और इत्वाक से हमारा जो day पड़ा वो बिलकुल जो मलब Sunday वाला दिन पड़ा ही नहीं वीक डेस पे हम थे ठीक है क्या कर सकते हैं कभी-कभी ऐसा होता है कि आप जो सोचते हो जरूरी नहीं वो हो जाए लेकिन hopefully उम्मी दिये कि आगे आने वाले life में अगर कभी दुबारा म अपनी पीक लेविल तक ले जाने के बाद बाइक को खीचने के बाद पूरा ट्रिप करने के बाद मैं कह सकता हूं कि पूरा अलीगर से लेहे और लेहे से अलीगर का पूरा ट्रिप करने के बाद जो सुकून मिला ना वो मालब एक next लेविल था उसको define नहीं किया जा सकता फिर क्या था जैसे तैसे घर पहुंचे और घर पहुंचके सीधे फिर अब जो मेन काम था ना जिसके लिए क्योंकि हाथ पर इतने पेंड कर रहे थे पंदरा दिन का ट्रेप बारा बारा दिन लगे थे शायद और हाथ पर इतने पेंड कर रहे थे कि अब बस यह लग रहा था लेकिन फिर भी जो घर पे नीद आती है न वो मुझे नहीं लगता कहीं आ सकती है बस छोटे वाले भाई की थोड़ी से help ली उससे बोला गयार प्लीज थोड़ी सा लोड करा सारे सामन को मैं सारा खोल रहा हूं और तू इसे सारे सामन को ले जाके प्लीज कैसे भी करके रूम में रख दे बागी का जो होगा वो कल की कल देखूंगा आज भाण में जाने दे बस रख दे कैसे भी तो इस सामन को और इस आखरी वीडियो के साथ हमारा लेका सफर ही समाप्त हो गया है होफुली मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी ने हमारे वीडियो बड़े शुकून से बड़े खुशी से देखी होंगी और सीरिसली मैं अपने तहे दिल से मैं आपको बता नहीं सकता कि मैं अपने दिल की किस गहराई से आपको धन्यवाद दे रहा हूं सीरिसली अगर आप सरह ने के सारे वीडियो देखिंगा हमारी सारे वीडियो को एंजोए किया थैंक यो, थैंक यू, थैंक यू Shoo यू VRARichmond थैंक यू SO MUCH. ये पव्धραर ने टामपूर रोड, ये अरोडो अमोड ऴूपको, पेई झालो ने लुटा-ग्षाय था सकते हम ने आटी कांपूर।